jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में इकतीस सौ उन्नीस पदों पर शिक्षक वैकेंसी जल्द। Jharkhand में चार साल बाद फिर शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने तैयारी शुरू कर दी है। बता दें, राज्य के 510 प्लस टू विद्यालयों में इकतीस सौ उन्नीस शिक्षकों की नियुक्ति होगी। विभागीय स्तर पर रोस्टर क्लियर कर लिया गया है और प्रस्ताव कार्मिक विभाग को भेजा गया है। कार्मिक से रोस्टर क्लियर होने के बाद अधियाचना Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को भेजी जाएगी। परीक्षा प्रक्रिया में वही अभ्यर्थी शामिल हो सकेंगे जो Jharkhand से मैट्रिक और इंटर की परीक्षा में पास होंगे। आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थी के लिए यह प्रावधान नहीं है। त्रिकूट रोपवे हादसा, दिल्ली में गृह मंत्रालय की बैठक। Jharkhand के देवघर जिले के त्रिकूट पहाड़ रोपवे हादसा में फंसे लोगों को सुरक्षित निकालने को लेकर राहत बचाव कार्य जारी है। ड्रोन के माध्यम से दो ट्रालियों में फंसे लोगों तक पानी पहुंचाया गया। अब बिस्किट पहुंचाने की तैयारी हो रही है। इधर ट्रालियों में फंसे करीब 48 लोगों को रेस्क्यू करने में एनडीआरएफ के साथ साथ वायुसेना की टीम लगी हुई है। हेलीकॉप्टर से रेस्क्यू किया जा रहा है, हालांकि अब तक सफलता नहीं मिली है। इस बीच दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्रालय की उच्च स्तरीय बैठक की जा रही है। बता दें, देवघर जिले के त्रिकूट पहाड़ रोपवे हादसे में राहत बचाव कार्य जारी है। Jharkhand पुलिस को आधुनिक सुविधाओं से लैस करने की तैयारी। Jharkhand पुलिस में कई बड़ी योजनाओं की शुभारंभ की तैयारी है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जल्द ही इन नई योजनाओं की शुरुआत करेंगे। राज्य पुलिस में महिलाओं की आवाज़ ठीक से सुनी जाए, इसके लिए 300 थाने में महिला हेल्प डेस्क खोला जाएगा। इसकी तैयारी कर ली गई है। जानकारी के मुताबिक महिला हेल्प डेस्क के लिए 300 स्कूटी की खरीद सीआईडी ने की है। मुख्यमंत्री इन स्कूटी की हरी झंडी दिखाकर पुलिस को सौंपेंगे। इसके साथ ही इन थानों में टैब और लैपटॉप की सौंपा जाएगा। इसकी पूरी तैयारी हो गई है। राज्य पुलिस की सीआईडी ने निर्भया फंड से 300 थानों में महिलाओं के लिए हेल्प डेस्क शुरू करने का प्रस्ताव दिया था। पन्नालाल की पत्नी ने कोर्ट में किया सरेंडर। कुख्यात मानव तस्कर पन्नालाल महतो की पत्नी सुनीता देवी ने सोमवार को एनआईए कोर्ट में सरेंडर कर दिया है। सरेंडर करने के बाद कोर्ट ने 14 दिन के न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया। सुनीता को एनआईए ने वांटेड घोषित किया था। उस पर एक लाख का इनाम भी रखा गया था। बता दें, Jharkhand में यह पहली बार है जब किसी मानव तस्कर पर इनाम की घोषणा की गई है। सुनीता देवी बहुत पहले खूंटी से गिरफ्तार कर जेल भेजी गई थी। इसके बाद जमानत पर निकलने के बाद से ही फरार थी।
त्रिकुट हादसा 19 घंटे बाद निकाला गया पहला व्यक्ति। Jharkhand में देवघर के उपायुक्त मंजूनाथ भयंत्री ने कहा है कि मोहनपुर प्रखंड अंतर्गत त्रिकुट पर्वत पर रोपवे सफर के दौरान फंसे हुए लोगों को एयरफोर्स व एनडीआरएफ की टीम रेस्क्यू कर रही है। अब तक 20 लोगों को निकाला जा चुका है। चार लोगों को एयरलिफ्ट और चार लोगों को वर्टिकल लैंड कराया जा चुका है। रविवार को शाम पाँच बजे घटना हुई थी, जब रोपवे का एक तार टूट गया था। करीब उन्नीस घंटे बाद पहले व्यक्ति को निकाला जा सका है। उन्होंने कहा है कि जल्द ही सभी फंसे हुए लोगों को सभी के सहयोग से सुरक्षित निकाल लिया जाएगा। सामूहिक दुष्कर्म के मामले में सात दोषी करार। सामूहिक दुष्कर्म के दो अलग अलग मामलों में Ranchi सिविल कोर्ट ने सात अभियुक्तों को दोषी करार दिया है। साथ ही सजा के बिंदु पर सुनवाई के लिए तेरह अप्रैल की तारीख निर्धारित की है। नाबालिग से दुष्कर्म करने के आरोप में धुरवा थाना क्षेत्र निवासी सुनील आनंद एवं शंकर महतो को दोषी पाया गया, जबकि महिला बीमा एजेंट के साथ सामूहिक दुष्कर्म करने के आरोप में राहुल कुमार, कमलजीत सिंह, विकी गुप्ता, धर्मेंद्र एवं संतोष को भी दोषी करार दिया गया है। Jharkhand की टीम क्वार्टर फाइनल में जम्मू कश्मीर को पाँच जीरो से हराया। भोपाल में 6 अप्रैल से 17 अप्रैल तक आयोजित बारहवीं हॉकी इंडिया सीनियर पुरुष हॉकी चैंपियनशिप 2022 में हॉकी Jharkhand ने अपने अंतिम लीग मैच में हॉकी जम्मू कश्मीर को पाँच जीरो गोल से हराकर क्वार्टर फाइनल में प्रवेश किया है। Jharkhand की यह लगातार तीसरी जीत है। मुकाबले में Jharkhand टीम ने दूसरे क्वार्टर में दो और तीसरे क्वार्टर में तीन गोल दागे हैं। चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल घोटाला की सीबीआई जांच के आदेश। चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल घोटाला की अब सीबीआई जांच होगी। Jharkhand हाईकोर्ट ने सोमवार को आदेश दिया है। इसके तहत Ranchi के होटवार में आयोजित चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल में हुए घोटाले की सीबीआई जांच की जाएगी। पहले इस मामले की जांच एसीबी कर रही थी। हाईकोर्ट ने इस केस को सीबीआई को हैंड ओवर करने का निर्देश दिया। आपको बता दें कि सीबीआई स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स निर्माण की भी जांच करेगी। हाई कोर्ट के chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने यह फैसला सुनाया है। Ranchi में गहराने वाला है जल संकट। बढ़ती गर्मी के साथ राजधानी में जल संकट गहराता जा रहा है। नगर निगम के कंट्रोल रूम को हर दिन पेयजल संकट की सूचना मिल रही है। निगम को आशंका है कि मई जून में शहर में गंभीर पेयजल संकट पैदा हो सकता है। इसे देखते हुए निगम ने बाहरी एजेंसी से किराए पर टैंकर लेने की योजना बनाई है। इसके लिए रविवार को टेंडर निकाला गया। जरूरत के हिसाब से टैंकरों की संख्या बढ़ाई जाएगी। Jharkhand पंचायत चुनाव में एक करोड़ छियानवे लाख वोटर करेंगे मताधिकार का प्रयोग। राज्य में होने वाले पंचायत चुनाव में एक करोड़ छियानवे लाख सोलह हज़ार पाँच सौ चार मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। इसमें एक करोड़ सत्तर लाख सात सौ इक्कीस पुरुष व पंचानवे लाख पैंतालीस हज़ार सात सौ दो महिला मतदाता हैं।
सबसे अधिक पंद्रह पॉइंट छः चार लाख मतदाता गिरिडीह जिले में हैं। इसमें सात लाख तैंतालीस हज़ार पाँच सौ उन्नीस महिला मतदाता हैं, जो जिले में कुल मतदाता संख्या की सैंतालीस पॉइंट पाँच चार फीसदी हैं। वहीं लोहरदगा में सबसे कम तीन लाख चार हज़ार आठ सौ बत्तीस मतदाता हैं। Ranchi में कुल मतदाता संख्या तेरह लाख चौरासी हज़ार आठ सौ नब्बे है। सरकारी स्कूलों में छात्र करेंगे क्लैट की तैयारी। आकांक्षा 40 के तहत अब सरकारी स्कूली बच्चों को क्लैट, एनटीएसई और ओलंपियाड की तैयारी भी कराई जाएगी। क्लैट के लिए 50 और एनटीएसई व ओलंपियाड की तैयारी के लिए 25 विद्यार्थी का चयन होगा। वर्तमान शैक्षणिक सत्र से ही बच्चों का नामांकन शुरू होगा। कैबिनेट की स्वीकृति मिलते ही स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। परीक्षा को लेकर माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने जैक को पत्र भेजा है। हजारीबाग में शाम छह से नहीं रहेगी बिजली। Jharkhand के हजारीबाग शहर में आज रामनवमी का जुलूस निकाला जाएगा। जुलूस शोभा यात्रा के दौरान किसी भी प्रकार का कोई हादसा न हो, इसके लिए हजारीबाग जिला प्रशासन द्वारा एहतियात कदम उठाए गए हैं। इसके तहत 11 अप्रैल शाम छः बजे से कल रात 12 बजे तक शहर की बिजली गुल रहेगी। प्रशासन ने एक कदम एहतियातन उठाया है। रामनवमी शोभा यात्रा में हुई झड़प में एक की मौत, इंटरनेट सेवा बंद। Jharkhand के लोहरदगा जिले के हिरही भोगता बगीचा इलाके के पास रामनवमी के अवसर पर शोभा यात्रा के दौरान हिंसा में एक व्यक्ति की मौत हो गई और 12 अन्य लोग घायल हो गए। अनुमंडल अधिकारी अरविंद कुमार लाल ने बताया कि लोहरदगा शहर में इंटरनेट सेवाओं को बंद कर दिया गया है और पूरे जिला में धारा 144 लागू कर दी गई है। जानकारी के अनुसार मृतक चंदवा के बोदा गांव का था। बोदा गांव में पुलिस अधिकारी कैंप कर रहे हैं। त्रिकुट पहाड़ हादसा पर सीएम बोले, Jharkhand के देवघर जिले के त्रिकुट पहाड़ रोपवे हादसा में फंसे लोगों को सुरक्षित निकालने को लेकर रेस्क्यू जारी है। सीएम हेमंत सोरेन ने कहा है कि हालात पर नजर है, जल्द सभी सुरक्षित निकाल लिए जाएंगे। देवघर के उपायुक्त ने जानकारी दी है कि एयरफोर्स व एनडीआरएफ की टीम द्वारा रेस्क्यू किया जा रहा है। अब तक चार लोगों को एयरलिफ्ट और चार लोगों को वर्टिकल लैंड कराया जा चुका है। जल्द ही सभी लोगों को सुरक्षित निकाल लिया जाएगा। एनडीआरएफ, आईटीबीपी, एयरफोर्स व बीएसएफ के जवान रेस्क्यू में लगे हुए हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.